आहिर रह्मान रहीम, असलाम अलेकुम डियर स्टूडेंट्स सो इन्वार्मेंटल बियालोजी में आज का जो हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कुशन है डिट इस पॉल्यूशन एंड इस इंपक्ट ऑन हैबिट्स सो आप सब लोग जो हैं, आप सब स्टूडेंट्स बहुत फेमिलियर हैं इन वर्ट से पॉल्यूशन क्या है, उसके इंपक्ट क्या है, हैबिट्स के ओपर इस से पहले अगर आप अपने प्रिवेस स्रेक्टर को रिकॉल करें तो environmental biology के अंदर हमने जो हैं, वो disasters discussions की हैं basically, उन disasters में कुछ disasters ऐसे हैं, जो environmental pollution के वरण से भी जो हैं, वो cause हो रहे हैं, so this is very simple topic, just आपके concepts हैं, जो आपने इस topic में clear करने हैं और कुछ हम impacts देख रहे होंगे, इस topic के अंदर, pollution के, जो habits के ओपर डाल रहा है habits mean आपका lifestyle, lifestyle देखें जाके relate करता है किसके साथ, biodiversity के साथ, ठीक है, lifestyle किसका है, living organisms का, living organism क्या है, biodiversity है, हमारे पास जितनी भी variety है, organisms की, उनके उपर, pollution किस तरहां से असर अंदाज हो रही है, that is called as impact on the habits or habitat, इसका of habitat के महनु में भी, इस्तमाल कर सकते हैं, So, first of all, is the definition of pollution, pollution को हम दो तीन तरहां से define करते हैं, very simple, यह undesirable changes हैं, यानि हमें इनकी जरूरत नहीं होती हैं, हम इनकी तवक्कों नहीं कर रहे होतें, कि यह changing हमें देखने को मिलें, लेकिन हमें changes देखने को मिलते हैं, physical, chemical or biological composition के अंदर, कित की physical, chemical, biological composition, हमारे natural environment की, देखें, एक चीज है जिसको हम गुदरत का नाम देते हैं, कुदरत क्या है nature, और वो nature क्या है, हमारा natural environment, अब इस natural environment के अंदर, जो जो changing दा रहे हैं, with reference to physical, chemical नोयत के हैं, या वो कहलें, biological नोयत के हैं, और वो किसको असर अंदाज कर रहे हैं, वो हमारी air को, हमारे water को, हमारी soil को असर अंदाज कर रहे हैं, so that is called as pollution, उस चीज़ को हम अलूदगी का, pollution का नाम देते हैं, इसी तरह हम pollution को define करते हैं, कि यह क्या है, यह presence है, किसकी presence है, harmful pollutants की, okay, the word is pollution, P for pollution, P for pollutants, pollution क्या है, एक effect है, और जिसकी वज़ा से यह effect cause हो रहा है, they are the pollutants, और pollutants भी हमारे environment का हिस्था हैं, जो हमारे environment को unhealthy बना रही हैं, कि हम इसमें जिन्दा ना रह सकें, हमारी जिन्दगी खत्रे में है, देखें, air अगर pollutant हो रही है, air के अंदर pollutants मजूद हैं, तो ultimately हम सांस नहीं ले सकेंगे, water अगर pollute हो रहा है, water के अंदर pollutants हैं, तो हम पानी नहीं पी सकते हैं, और अगर हम पानी पीएंगे, तो that means हम अपने आपको, जो हैं, वो मोद की तरफ ले के जा सकते हैं, अगर बहुत,